नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel the PCM vision में। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम लोग class 12 history जिसका एग्जाम 13 फरवरी को है, उसके मोस्ट वीवीआई 30 वायरल MCQ प्रश्नों को डिस्कस करेंगे, जो कि आप सभी के बोर्ड एग्जाम में डायरेक्ट देखने को मिलेगा। तो वीडियो पे आप लोग अंत तक बने रहें और चैनल पे पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको क्लास ट्वेल्व के प्रत्येक सब्जेक्ट की तैयारी करवाई जा रही है और यह तैयारी आपको तब तक करवाई जाएगी जब तक आप सबों की बोर्ड एग्जाम समाप्त नहीं हो जाती। तो वीडियो पे आप लोग अंत तक बने रहें और चैनल पे पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और हाँ बच्चों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि इससे पहले भी आपका हिस्ट्री और अन्य सब्जेक्ट के जो तीस तीस MCQ का जो इंपॉर्टेंट वीडियो है, ये आपका तीन चार वीडियो अपलोड हुआ है, तो उसे भी आप लोग जरूर देखिएगा। उसमें भी आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को करवाया गया है, जो कि आप सभी के बोर्ड एग्जाम में आने की प्रबल संभावना है, ठीक है। और इसी प्रकार से जब तक आप सभी की एग्जाम समाप्त नहीं हो जाता है तब तक आप सबों की तैयारी, सभी सब्जेक्ट का तैयारी यहाँ पे आपको करवाया जाएगा। तो चैनल पे आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को आप लोग दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा जरूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और एक एक करके सारे क्वेश्चन को यहाँ पे हम लोग डिस्कस करते हुए चलते हैं। तो देखिए बच्चों, पहला क्वेश्चन है कि लोथल की खोज किसने की? तो लोथल का खोज आपका एस आर राव ने किया था। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा एस आर राव। अगर पूछे कि लोथल का खोज कब किया गया था तो याद रखिएगा लोथल का खोज आपका एस आर राव ने उन्नीस सौ सत्तावन में किया था। कब किया था? तो याद रखिएगा उन्नीस सौ सत्तावन में। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि पुरोहित राजा का अवशेष किस नगर से प्राप्त हुआ? तो पुरोहित राजा का अवशेष आपका मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा मोहनजोदड़ो। और ये जो शब्द है आपका मोहनजोदड़ो, ये आपका सिंधी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है आपका मृतकों का टीला। इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है कि मोहनजोदड़ो शब्द का अर्थ क्या होता है, तो याद रखिएगा मोहनजोदड़ो शब्द का अर्थ होता है मृतकों का टीला और यहीं से आपका पुरोहित राजा के अवशेष प्राप्त हुए हैं, ठीक है। बाकी बात मोहनजोदड़ो का खोज राखाल दास बनर्जी ने किया था, उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में किया था। और मोहनजोदड़ो आपका सिंधु नदी के किनारे है, ये सब तो मैंने आपको पहले भी बता चुका हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग याद रखिएगा पुरोहित राजा का अवशेष कहाँ से प्राप्त हुआ है, तो मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। और मोहनजोदड़ो सिंधी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ क्या होता है, मृतकों का टीला होता है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि मौर्य साम्राज्य के प्रथम शासक कौन थे? तो मौर्य साम्राज्य के प्रथम शासक आपका चंद्रगुप्त मौर्य थे। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा चंद्रगुप्त मौर्य। और इन्होंने ही आपका मौर्य साम्राज्य की स्थापना किया था, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। अगर पूछे कि मौर्य साम्राज्य के अंतिम शासक कौन थे? तो याद रखिएगा मौर्य साम्राज्य के अंतिम शासक आपका बृहदस्थ थे, इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। पहला शासक कौन थे? तो चंद्रगुप्त मौर्य थे और अंतिम शासक कौन थे? तो बृहदस्थ थे, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि अर्थशास्त्र के रचयिता कौन थे? तो अर्थशास्त्र पुस्तक जो आपका है इसकी रचना आपका चाणक्य ने किया है। किसने किया है? तो याद रखिएगा चाणक्य ने। लेकिन यहाँ पे चाणक्य आपका ऑप्शन में नहीं दिया है। तो देखिए चाणक्य का आपका तीन नाम है, कौन कौन सा नाम है? तो पहला तो हो गया आपका चाणक्य, दूसरा इसका नाम है आपका विष्णुगुप्त और तीसरा इसका नाम है कौटिल्य। तो देखिए ऑप्शन में आपका चाणक्य नहीं विष्णुगुप्त दिया है, तो ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा विष्णुगुप्त, ठीक है। याद रखिएगा आपका चाणक्य ऑप्शन में नहीं देता है, ऑप्शन में क्या देगा? विष्णुगुप्त देगा या तो कौटिल्य देगा। तो चाणक्य का ही नाम है आपका विष्णुगुप्त और आपका कौटिल्य, ठीक है। और इन्होंने आपका अर्थशास्त्र पुस्तक की रचना किया था। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी विष्णुगुप्त, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि हड़प्पावासी तांबा कहाँ से प्राप्त करते थे? तो हड़प्पावासी जो आपका तांबा प्राप्त करते थे बच्चों, ये आपका खेतड़ी से प्राप्त करते थे। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा खेतड़ी। अगर पूछे कि खेतड़ी कौन से राज्य में स्थित है तो याद रखिएगा खेतड़ी आपका राजस्थान में स्थित है, ठीक है। राजस्थान का एक जगह का नाम है खेतड़ी, जहां पे आपका भरपूर मात्रा में तांबा के अयस्क प्राप्त किए जाते हैं और अभी भी यहाँ से तांबा प्राप्त किए जाते हैं, ठीक है। और हड़प्पावासी भी यही राजस्थान के खेतड़ी से ही तांबा को प्राप्त करते थे, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी खेतड़ी। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या दिया गया है कि धोलवीरा की खोज कि, किस वर्ष हुई? तो धोलवीरा का जो खोज है बच्चों ये आपका 1990 में क्या गया था। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा 1990। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या दिया गया है कि सिंधु घाटी सभ्यता में सोना किस स्थान से मिलता था। देखिए इससे पहले आपका क्वेश्चन था कि तांबा कहाँ से प्राप्त करते थे, तो तांबा आपका प्राप्त करते थे खेतड़ी से, ठीक है। और आपका सोना कहाँ से प्राप्त करते थे, तो पहले वाले जो तीस क्वेश्चन का सेट मैंने आपको करवाया उसमें बताया था कि आपका जो सोना था बच्चों, ये सोना आपका दक्षिण भारत से प्राप्त करते थे। कहाँ से? तो दक्षिण भारत से सोना प्राप्त करते थे। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा दक्षिण भारत। अगर पूछे कि टीना कहाँ से प्राप्त करते थे, तो आज रखिएगा टीना आपका अफगानिस्तान से प्राप्त करते थे। कहाँ से? तो टीना अफगानिस्तान से, सोना आपका दक्षिण भारत से और तांबा आपका खेतड़ी से, ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या दिया गया है कि शुंग वंश की स्थापना किसने की थी? तो जो आपका शुंग वंश है बच्चों, इसकी स्थापना आपका पुष्यमित्र ने किया था। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा पुष्यमित्र शुंग ने आपका शुंग वंश की स्थापना किया था। और इन्होंने आपका किसे मार करके शुंग वंश की स्थापना किया था? तो अभी मैंने आपको कुछ देर पहले बताया कि जो मौर्य वंश के अंतिम शासक थे, कौन थे मौर्य वंश के अंतिम शासक? तो बृहदस्थ थे, ठीक है। और इसी बृहदस्थ जो आपका एक अयोग्य राजा थे, यानी कि कमजोर राजा थे, इसी को पुष्यमित्र पुष्यमित्र शुंग ने मार करके क्या क्या था आपका शुंग वंश की स्थापना किया था, याद रखिएगा, ठीक है। तो आपका जो मौर्य वंश के बाद आपका शुंग वंश आता है, तो मौर्य वंश के जो अंतिम शासक थे बृहदस्थ, इसी की हत्या करके पुष्यमित्र ने आपका शुंग वंश की स्थापना किया था, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। तो शुंग वंश की स्थापना किसने किया था? पुष्यमित्र ने, ध्यान रखिएगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि भारत के प्राचीनतम मुद्रा को किस नाम से जाना जाता था? तो जो भारत के प्राचीनतम मुद्रा है बच्चों, यानी कि जो पुरानी मुद्रा है, इसे आपका आहत सिक्के अथवा पंचमार्ग सिक्के के नाम से, यानी कि दोनों के नाम से जाना जाता था। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा दोनों, ठीक है। याद रखिएगा किस नाम से जाना जाता था, तो आहत सिक्के और आपका पंचमार्ग सिक्के दोनों के नाम से जाना जाता था। इस वजह से इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी दोनों। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या दिया गया है कि बुद्ध चरित्र के लेखक निम्न में से कौन है? तो बुद्ध चरित्र की रचना किसने किया है? तो इसकी रचना आपका अश्वघोष ने किया है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा अश्वघोष। यहाँ पे आप लोग बताइएगा कि विशाखा दत्त के द्वारा कौन से पुस्तक की रचना किया गया है, कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। चलिए मैं अभी यही बता देता हूँ आप लोगों को, मुद्रा राक्षस जो आपका पुस्तक है इसकी रचना किसने किया है, तो याद रखिएगा मुद्रा राक्षस जो पुस्तक है आपका, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, मुद्रा राक्षस पुस्तक की रचना आपका विशाखा दत्त ने किया है, दोनों याद रखिएगा, ठीक है। बुद्ध चरित्र की रचना अश्वघोष ने और मुद्रा राक्षस की रचना आपका विशाखा दत्त ने किया है। ये दोनों से क्वेश्चन आपका आता ही आता है बोर्ड एग्जाम में, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा था बुद्ध चरित्र, इस वजह से इसका करेक्ट आंसर होगा अश्वघोष। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन गुप्त वंश का शासक था? तो गुप्त वंश का शासक आपका चंद्रगुप्त द्वितीय था, जिसे विक्रमादित्य भी कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी चंद्रगुप्त द्वितीय। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या दिया गया है कि अशोक का राज्याभिषेक कब हुआ था? तो अशोक का जो राज्याभिषेक हुआ था आपका ये दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में हुआ था। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में। जस्ट इसके आठ साल के बाद यानी कि दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में अशोक ने कलिंग युद्ध किया था, इसे भी आप लोग ध्यान रखेगा। ये भी क्वेश्चन कई बार बोर्ड, बोर्ड एग्जाम में पूछा जा चुका है कि अशोक के द्वारा कलिंग युद्ध कब किया गया था। तो याद रखिएगा दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में आपका अशोक के द्वारा कलिंग युद्ध किया गया था, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या दिया गया है कि सांची का स्तूप किस राज्य में स्थित है? तो सांची का जो स्तूप है बच्चों ये आपका मध्य प्रदेश यानी कि एमपी में स्थित है। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा मध्य प्रदेश। अगर पूछे कि सांची का स्तूप मध्य प्रदेश के कौन से जिला में स्थित है तो इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा, ये आपका मध्य प्रदेश के रायसेन जिला में स्थित है। कौन से जिला में? तो याद रखिएगा सांची का स्तूप आपका मध्य प्रदेश के रायसेन जिला में स्थित है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या दिया गया है कि जातक कथा में किसके पूर्व जन्म की कथाएं संकलित है? तो जातक कथा में आपका भगवान बुद्ध की पूर्व जन्म की कथाएं संकलित है। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा बुद्ध। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या दिया गया है कि जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द है? तो जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए एक विशेष शब्द का प्रयोग किया जाता है, वो शब्द है आपका केवल्य। कौन सा शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो याद रखिएगा केवल्य। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। जैन धर्म में आपका पूर्ण ज्ञान के लिए केवलीय शब्द का प्रयोग किया जाता है, केवलीय शब्द है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या दिया गया है कि महावीर के बचपन का नाम क्या था? तो जो आपका भगवान महावीर है इसके बचपन का नाम आपका वर्धमान था।
ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा वर्धमान। आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि भगवान बुद्ध के बचपन का नाम क्या था। यही तीन ऑप्शन में से आपका है कि भगवान बुद्ध के बचपन का नाम क्या था। आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा, क्योंकि इससे पहले मैंने आपको कई बार बता चुका हूं कि भगवान बुद्ध के बचपन का नाम क्या था। कमेंट करिए। महावीर का नाम तो वर्धमान था, लेकिन भगवान बुद्ध का नाम क्या था, कमेंट करिए। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपका क्या दिया गया है कि महावीर का जन्म किस महाजनपद में हुआ। तो महावीर का जो जन्म है बच्चों ये आपका वज्जी महाजनपद में हुआ है। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा वज्जी महाजनपद। अगर पूछे कि वज्जी के महाजनपद के कौन से स्थान में हुआ था, तो याद रखिएगा महावीर का जन्म आपका कुंडल ग्राम में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? तो याद रखिएगा कुंडल ग्राम में आपका महावीर का जन्म हुआ था, जो आपका वज्जी महाजनपद के अंतर्गत आता है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या दिया गया है कि बौद्ध समुदाय में प्रथम विभाजन किस संगति में हुआ था। तो जो बौद्ध समुदाय में प्रथम विभाजन हुआ था हीनयान और महायान में, ठीक है। देखिए आपका जो बौद्ध धर्म है बच्चों ये आपका हीनयान और आपका महायान में बटा हुआ है। तो ये जो बंटवारा हुआ था ये आपका कौन से बौद्ध संगति में हुआ था? तो ये आपका चतुर्थ बौद्ध संगति में हुआ था। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा चतुर्थ बौद्ध संगति। और ये जो आपका चतुर्थ बौद्ध संगति है बच्चों ये आपका कब हुआ था? तो याद रखिएगा ये आपका सौ ईस्वी में, और तो पहली शताब्दी जिसे कहा जाता है, ये तब हुआ था आपका चतुर्थ बौद्ध संगति, जिसमें आपका बौद्ध समुदाय का प्रथम विभाजन हुआ था और बौद्ध समुदाय आपका हीनयान और महायान में बट गया था। क्लियर है? उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या दिया गया है कि पंच महाव्रत संबंधित है निम्न में से। जो आपका पंच महाव्रत है बच्चों ये कौन से धर्म से संबंधित है? तो जो आपका पंच महाव्रत है ये आपका जैन धर्म से संबंधित है। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा जैन धर्म। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या दिया गया है कि चतुर्थ बौद्ध संगति कब हुई, कब हुआ था। तो अभी कुछ देर पहले मैंने आपका यह बताया कि जो आपका चतुर्थ बौद्ध संगति है बच्चों, जिसमें आपका बौद्ध धर्म दो भागों में बट गया था, हीनयान और महायान, ठीक है। ये आपका कब हुआ था? तो अभी मैंने बताया आपका पहली शताब्दी और तो सौ ईस्वी में हुआ था, ठीक है। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा सौ ईस्वी। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या दिया गया है कि सूफी परंपरा में खनका से क्या अर्थ है। तो खनका का अर्थ क्या होता है सूफी परंपरा में? तो इसका अर्थ होता है बच्चों आश्रम, ठीक है। सूफी परंपरा में आश्रम को क्या कहा जाता है? खनका, ठीक है। इसी क्वेश्चन को घुमा करके पूछता है कि सूफी परंपरा में आश्रम को क्या कहा जाता है, तो खनका कहा जाता है। उसी का जस्ट उल्टा पूछा है यहाँ पे कि सूफी परंपरा में खनका का अर्थ क्या है, तो याद रखिएगा आश्रम होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या दिया गया है कि चैतन्य महाप्रभु किसके उपासक थे? तो चैतन्य महाप्रभु आपका भगवान कृष्ण के उपासक थे। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा कृष्ण। अगर पूछता है यहाँ पे क्वेश्चन, इससे रिलेटेड क्वेश्चन क्या पूछता है कि चैतन्य महाप्रभु कहाँ के आपके प्रसिद्ध पर कहाँ के प्रसिद्ध संत थे, ठीक है। तो याद रखिएगा चैतन्य महाप्रभु आपका बंगाल के प्रसिद्ध संत थे। कहाँ के? तो याद रखिएगा बंगाल के प्रसिद्ध संत थे और इन्होंने ही आपका कीर्तन का प्रारंभ किया था, ठीक है। ये भी क्वेश्चन पूछता है कि कीर्तन का प्रारंभ किसने किया था, तो याद रखिएगा चैतन्य महाप्रभु ने ही आपका कीर्तन का प्रारंभ प्रारंभ किया था और ये आपका भगवान कृष्ण के उपासक थे और ये कहाँ के रहने वाले थे? तो याद रखिएगा बंगाल के रहने वाले थे, यानी कि बंगाल के प्रसिद्ध आपका संत थे, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या दिया गया है कि नटराज के रूप में शिव की प्रतिमा का निर्माण किस राजवंश के द्वारा किया गया? तो नटराज के रूप में जो शिव की प्रतिमा का निर्माण है बच्चों, ये आपका चोल राजवंश के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा चोल। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या दिया गया है कि वज्रयान किस धर्म से संबंधित है? तो जो आपका वज्रयान है बच्चों, ये आपका कौन से धर्म से संबंधित है? तो ये आपका बौद्ध धर्म से संबंधित है। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा बौद्ध। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या दिया गया है कि जगन्नाथ मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो जगन्नाथ मंदिर आपका उड़ीसा के पुरी में स्थित है। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा पुरी। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या दिया गया है कि मगहर में किसका मृत्यु स्थान माना जाता है? तो मगहर में किसका मृत्यु हुआ था? तो यहाँ पे आपका कबीरदास की मृत्यु हुआ था मगहर में। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा कबीर। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या दिया गया है कि किस काल के प्रशासन में अयंगर व्यवस्था प्रचलित थी। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है, कई बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। जब मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कराऊंगा ना बच्चों, तो आप लोग देखिएगा जो आपका पी वाई क्यू यानी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जब मैं आपको कराऊंगा, देखिए एक वीडियो आएगा आपका, उसमें सिर्फ आपका अभी तक 2012 से आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछने की जो आपकी परंपरा है jac Board में, ये शुरू हुआ था, ठीक है। तो 2012 से लेकर के 2023 तक, ठीक है, जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे गए लगभग आपका 200 से 250 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा, तो उसका एक अलग वीडियो लेकर के आऊंगा जिसमें सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करा दूंगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का। वहां पे आप लोग देखिएगा ये क्वेश्चन कितना बार पूछा है, लगभग प्रत्येक एक, प्रत्येक साल या तो कह सकते हैं कि एक साल छोड़ छोड़ के आपका ये क्वेश्चन पूछा है कि किस काल में आपका प्रशासन में आपका अयंगर व्यवस्था प्रचलित थी, तो आज रखिएगा विजयनगर काल में, ठीक है। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा। प्रीवियस ईयर में कराऊंगा तो आपको सारा पता चल जाएगा कि कौन सा वीवीआई क्वेश्चन है, कौन सा आपका रिपीट होता है, कौन सा क्वेश्चन नहीं आता है। बाकी बात ये सारा क्वेश्चन वीवीआई है, याद कर लीजिएगा। आपका प्रीवियस ईयर के बेसिस पर ही मैं आपको करवा रहा हूँ क्वेश्चन को, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या दिया गया है बच्चों कि तालिकोटा का युद्ध कब हुआ था। तो तालिकोटा का युद्ध आपका कब हुआ था, कई बार बता चुका हूँ, पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में, और इसी युद्ध में आपका विजयनगर साम्राज्य का अंत हुआ था, ठीक है। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में आपका विजयनगर साम्राज्य और बहमनी साम्राज्य के बीच में आपका तालिकोटा का युद्ध हुआ था। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या दिया गया है कि महानवमी डिब्बा किस साम्राज्य से संबंधित थी। तो महानवमी डिब्बा आपका ये विजयनगर साम्राज्य से संबंधित है। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा विजयनगर साम्राज्य। और ये महानवमी डिब्बा क्या था, तो ये आपका राजा का महल हुआ करता था, ठीक है, ये कोई डिब्बा नहीं, ये आपका महल हुआ करता था, राजा का महल, उसी को आपका महानवमी डिब्बा कहा जाता था। और ये आपका कौन से साम्राज्य के राजा का हुआ करता था, तो याद रखिएगा विजयनगर साम्राज्य, ठीक है, यानी कि विजयनगर साम्राज्य से ही आपका महानवमी डिब्बा संबंधित है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या दिया हुआ है कि देवराय द्वितीय किस साम्राज्य के राजा थे? तो कितना बार ये क्वेश्चन आया हुआ है बच्चों कि देवराय द्वितीय आपका कौन से साम्राज्य के राजा थे? तो विजयनगर साम्राज्य का, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा विजयनगर साम्राज्य। अगला क्वेश्चन देखिए आपका दिया, क्या दिया गया है कि गोपुरम क्या था? गोपुरम क्या है? तो गोपुरम आपका जो मंदिर के मुख्य द्वार होता है बच्चों, उसी को क्या कहा जाता है? तो यहाँ पे देखिए वही लिखा गया मंदिर के चार दीवारी का मुख्य द्वार, ठीक है, यानी कि जो मंदिर का मुख्य द्वार होता है उसी को गोपुरम कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या दिया गया है कि अकबर के दरबारी इतिहासकार कौन थे? तो अकबर का जो दरबारी इतिहासकार था जिन्होंने आपका आईने अकबरी लिखा है, आ, वो कौन थे आपका? अबुल फजल थे, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा अबुल फजल। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या दिया गया है, इनमें से कौन सा फसल मूलतः भारत का नहीं है? तो कौन सा फसल आपका मूलतः भारत का नहीं है बच्चों? तो ये आपका मक्का, मक्का आपका मेक्सिको का है, आलू भी आपका भारत का नहीं है, टमाटर भी आपका भारत का नहीं है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी सभी। ये सभी आपका भारत का फसल नहीं है, ये विदेशों का फसल है, इसे बाद में भारत लाया गया है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा सभी। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि फतेहपुर सीकरी को राजधानी किसने बनाया? तो ये आपका अकबर ने बनाया था, ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या दिया गया है कि पानीपत का दूसरा युद्ध कब लड़ा गया था? तो पानीपत का जो दूसरा युद्ध है बच्चों ये आपका पंद्रह सौ छप्पन में लड़ा गया था। किसके किसके बीच? तो अकबर और हेमू के बीच। किसके बीच? तो अकबर और हेमू के बीच में आपका पानीपत का दूसरा युद्ध जो कि पंद्रह सौ छप्पन में हुआ था ये आपका लड़ा गया था, ठीक है। और पहला युद्ध कब लड़ा गया था? तो पहला पहला आपका पंद्रह सौ छब्बीस में, ठीक है, इसे ध्यान रखिएगा, पहला पंद्रह सौ छब्बीस में, दूसरा आपका किसके कब लड़ा गया था? तो पंद्रह सौ छप्पन में। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि मीर सैयद अली और अबू समद जो प्रसिद्ध चित्रकार थे मुगल दरबार में किस शासक ने लाया? तो ये जो आपका प्रसिद्ध चित्रकार थे बच्चों, इसको आपका मुगल दरबार में हुमायूं ने लाया था। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा हुमायूं। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या दिया गया है कि जहांगीर नामा के लेखक कौन थे? तो ये जो आपका जहांगीर नामा किताब है बच्चों, ये आपका खुद जहांगीर का जीवनी के बारे में, और इस पुस्तक को खुद आपका जहांगीर ने लिखा है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा जहांगीर। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या दिया गया है कि अकबर ने मजहर की घोषणा कब की? तो अकबर ने आपका मजहर की घोषणा पंद्रह सौ उनासी ईस्वी में किया था। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा पंद्रह सौ उनासी ईस्वी में। अगला क्वेश्चन देखिए बहुत ही आसान क्वेश्चन है कि ताजमहल का निर्माण किसने करवाया था? तो ये शायद आप लोग बचपन से ही पढ़ते हुए आ रहे होंगे, तो इसका आंसर आप लोग कमेंट कीजिएगा, ठीक है, कि ताजमहल का निर्माण किसने किया। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि जजिया प्रथा को किसने समाप्त किया? तो जजिया प्रथा को आपका ये अकबर ने समाप्त किया था। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा अकबर। और कब समाप्त किया था? तो याद रखिएगा पंद्रह सौ चौसठ ईस्वी में। क्लियर है बच्चों? तो ये आपका मैंने यहाँ पे तीस नहीं चालीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये मैंने आपको करवाया। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को जितना हो सके आप लोग दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। और हाँ, इससे पहले भी आपका जो तीस तीस करके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का जो वीडियो है ये आपका चार सेट, कितना सेट बच्चों? चार सेट ये आपका पहले अपलोड हो चुका है। और ये जो क्वेश्चन करवाना बच्चों ये आपका प्रीवियस ईयर का मॉडल पेपर का क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए आपका क्वेश्चन कहाँ से आता है ये आप लोग समझ नहीं पाते हैं। देखिए क्वेश्चन कहाँ से आता है, तो जो आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, जो आपका प्रीवियस ईयर का मॉडल पेपर क्वेश्चन है, ठीक है, यहाँ से क्वेश्चन आता है। आ तो क्वेश्चन आपका आएगा तो वीकली टेस्ट से। देखिए ये सब जो क्वेश्चन है ना जेसीईआरटी का ऑफिशियल क्वेश्चन है, और जो जेडसीईआरटी का ऑफिशियल क्वेश्चन है वही सब क्वेश्चन आपका घूम फिर करके आता है। जब मैं प्रीवियस ईयर का वीडियो मैं आपको लेकर आऊँगा, जब मैं सारा क्वेश्चन आपको करवाऊंगा, तब आपको पता चलेगा कि एक ही क्वेश्चन कितना बार रिपीट होता है, कि मॉडल पेपर से कौन सा क्वेश्चन आता है, कौन सा क्वेश्चन आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आता है। तो यही सब question previous year model paper, previous year question और जेसीईआरटी का वीकली टेस्ट का क्वेश्चन, ठीक है, ये तीनों आप लोग कर लीजिए, इससे आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, नहीं आपका एक भी क्वेश्चन बाहर जाएगा, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पे मैंने तीस नहीं चालीस करवाया आपको, और ये चालीस में से आपको तीस आपके बोर्ड एग्जाम में देखने को मिलेंगे, ठीक है। सारा एक वीडियो देखने से कुछ नहीं होगा, मैं बार बार बोल रहा हूँ, एक नहीं आप सारा वीडियो देखिए, जितना मैं आपको पढ़ा रहा हूँ लगभग सात वीडियो ऑब्जेक्टिव में आएगा, आपका पांच वीडियो सब्जेक्टिव में आएगा। इसको कर लीजिए, अस्सी में आपका अस्सी में से आपका सत्तर नंबर फिक्स हो जाएगा, ठीक है, कहीं नहीं जाएगा, बस इतना आपको पढ़ना है, ठीक है। बाकी बस प्रत्येक सब्जेक्ट का आपको ऑब्जेक्टिव अपलोड हो रहा है, उसे भी आप लोग देख लीजिएगा। सारा का आपका प्लेलिस्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग उसे वहां से जाकर के देख लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जोहार झारखंड।